जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जो भी बच्चे SSC GD Constable भर्ती का फॉर्म अप्लाई करके एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, थोड़ा सा टाइम निकाल के आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लेना, क्योंकि आप सभी के लिए वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। मैं समझ रहा हूं कि आजकल आप सभी यहां पे अपने SSC GD Constable का प्रिपरेशन जो है बहुत ही ज़ोरों शोरों से कर रहे होंगे, लेकिन यह जान लेना भी आप सबको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आखिर SSC GD Constable का जो यहाँ पे वैकेंसी का जो माजरा है यहाँ पर छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पोस्टों पर निकल के आई हुई थी, ये वैकेंसी यहाँ पर इंक्रीज होगी तो इंक्रीज कितनी होगी, मेरा मतलब यह है वैकेंसी बढ़ेगी तो कितनी बढ़ेगी और यह वैकेंसी कब बढ़ेगी, एग्जाम के बाद या फिर एग्जाम से पहले, यह जानकारी देने वाले हैं। और दूसरी जानकारी हम आप सभी को यह देने वाले हैं और आप सबको जान लेना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है कि यहाँ पर फॉर्म रिजेक्ट या एक्सेप्ट को लेकर क्या माजरा है, मतलब क्या सभी के फॉर्म आएंगे, क्या सभी का एग्जाम होगा या फिर कुछ फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट भी होंगे, इसके बारे में भी हम बात करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आप SSC GD Constable के फॉर्म को अप्लाई करके और 20 फरवरी 2024 को आप सभी का यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा और 20 फरवरी से लेकर 12 मार्च तक आप सभी के एग्जाम यहाँ पे चलने वाले हैं। तो अगर आपका भी अगर एग्जाम होगा तो 20 फरवरी से लेकर 12 मार्च के अंदर कभी भी आप सबका एग्जाम यहाँ पे पड़ सकता है, ठीक है। तो इसलिए आप सभी अपने एग्जाम की तैयारी जो है करते रहिए। अब दूसरी बात यहाँ पर यह है कि आपके जो फॉर्म अप्लाई हुए हैं SSC GD Constable की, वो करीब यहाँ पे 45 लाख के समथिंग यहाँ पे फॉर्म जो है अब की बार अप्लाई हुआ है। और अगर हम पोस्ट की बात करें तो करीब छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पोस्ट प्रेजेंट टाइम पर है, ठीक है। और अगर हम बात करें कितने बच्चे करीब यहाँ पे एग्जाम में बैठ सकते हैं, क्योंकि ये मैं आपको अपने अंदर से नहीं बता रहा हूँ, अपने अनुमान लगा के नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि पिछली बार जैसा होते हुए आया है, क्योंकि 2021 की बात करें यहाँ पर तो करीब तिहत्तर लाख फॉर्म अप्लाई हुआ था और एग्जाम में बैठने की बात करें यहाँ पर तो बहुत ही कम बच्चे एग्जाम में बैठे थे, करीब यहाँ पे बात करें करीब पचास या फिर बावन लाख के समथिंग बच्चे एग्जाम में बैठे थे, ठीक है। और इस प्रकार से दो हज़ार बाईस में आप सभी की भर्ती निकल के आई जो कि पचास हज़ार पोस्टों पर SSC GD Constable की, जो कि दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस की वैकेंसी थी, ठीक है। इसमें करीब अगर बात करें चौवन लाख के समथिंग फॉर्म पड़ा था और करीब यहाँ पे बात करें पैंतालीस लाख के आसपास बच्चे एग्जाम दिए थे, ठीक है। और अब की बार क्या हुआ है कि आप सभी में पैंतालीस लाख फॉर्म पड़ा है, ठीक है, पैंतालीस लाख फॉर्म पड़ा है। और करीब अगर बच्चों की बात करें यहाँ पर तो करीब पैंतीस लाख के समथिंग यहाँ पे बच्चे एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप सभी तैयारी जो है अपनी करते रहिए, हम्म, इसको लेकर आप परेशान मत होइएगा। अब दूसरी बात यहाँ पर यह है कि वैकेंसी ए यहाँ पे बात करें तो छब्बीस हज़ार, ध्यान दीजिएगा मैं इसको कट कर देता हूँ। वैकेंसी की बात करें यहाँ पर तो अभी जो प्रेजेंट में है वो है छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पोस्ट। वैकेंसी जो है आगे बढ़ेगी तो कितनी बढ़ेगी, तो मेरे भाई आपको बता दें वैकेंसी बढ़ने को लेकर जिस जैसा पिछली बार हुआ था फर्स्ट में चौबीस हज़ार वैकेंसी आई, लेकिन लास्ट वैकेंसी को बढ़ाकर यहाँ पे दोगुनी कर दिया गया, मतलब बात करें तो पचास हज़ार समथिंग वैकेंसी कर दी गई थी।
तो इस बार भी ऐसा आपको देखने को मिलने वाला है। अगर वैकेंसी छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पोस्ट दिखा रहा है तो आपकी जो वैकेंसी वो बढ़कर करीब यहाँ पे ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, बढ़ेगी तो कम ही बढ़ेगी, बढ़ेगी तो करीब यहाँ पे तीस हज़ार के समथिंग आपकी वैकेंसी जो है हो जाएगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बड़ा अब मुद्दा ये उठता है कि आखिर इतनी कम वैकेंसी क्यों बढ़ेगी, चार हज़ार ही वैकेंसी क्यों बढ़ेगी। तो आपको बता दें कि SSC GD Constable की एक नई भर्ती 2025 का भी कैलेंडर में बता दिया गया है कि SSC GD Constable की एक नई भर्ती है जिसका 27 अगस्त, ध्यान दीजिएगा 27 अगस्त 2024 से फॉर्म अप्लाई होगा। SSC GD Constable 2025 की भर्ती वो रहने वाली है, ठीक है। तो उसमें भी करीब पच्चीस हज़ार से करीब तीस हज़ार के समथिंग पोस्ट उसमें भी रहेगा, ठीक है। इस कारण से अब की बार सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पोस्टों पर ही वैकेंसी निकाली गई, ठीक है। लेकिन वैकेंसी बढ़ेगी तो करीब यहाँ पे तीस हज़ार के समथिंग वैकेंसी हो जाएगी छब्बीस हज़ार वाली, जो कि अब की यहाँ पे निकल के आई हुई है दो हज़ार चौबीस की। तो इसलिए यहाँ पे वैकेंसी बढ़ने की बहुत ही कम उम्मीद है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि आप सभी का जो तैयारी जिस प्रकार से चल रहा है, मेरी बात ध्यान सुनिएगा, जिस प्रकार से आप सबकी यहाँ पे तैयारी चल रही है तो एग्ज़ाम जो है 20 फरवरी 2024 को ही यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा और 12 मार्च 2024 तक आप सभी के एग्ज़ाम जो है चलने वाले हैं। तो इस आखिरी दौर में आप सभी कैसे पढ़ाई करेंगे? तो आप सभी के लिए मार्केट में बेस्ट प्रैक्टिस सेट आ चुका है जो कि चक्षु पब्लिकेशन का है। आप सभी इस प्रैक्टिस सेट को लगाकर अपनी अपनी तैयारी को और मजबूत कर सकते हैं। इस प्रैक्टिस सेट में पिछले साल का आप सभी को ग्यारह सॉल्व पेपर मिल जाएगा और 20 प्रैक्टिस सेट आप सभी को इस बुक में मिल जाएंगे और 100 परसेंट आपके सिलेबस पर ही यह प्रैक्टिस सेट आधारित है और तैंतीस सौ प्लस टोटल मिलाकर यहाँ पे बहुविकल्पीय प्रश्न आप सभी को मिल जाएंगे। आपके एग्जाम में जिस प्रकार बैठने के बाद फीलिंग होता है उस प्रकार से आप सभी इस प्रैक्टिस सेट को लगाकर फीलिंग अपने अंदर प्राप्त कर सकते हो, क्योंकि इस प्रैक्टिस सेट में वही क्वेश्चन सम्मिलित किए गए हैं जो कि आपके एग्जाम में पीछे पूछे गए हैं और आगे पूछे जा सकते हैं। तो आप सभी इस प्रैक्टिस सेट को लेकर अपनी तैयारी और मजबूत। मैं आप सभी को बता दें कि चक्षु पब्लिकेशन का मार्केट में बेस्ट स्टडी बुक भी आ चुका है, जिसे लेकर आप सभी अपनी तैयारी कर सकते हैं। अगर आप सभी प्रैक्टिस सेट और स्टडी गाइड परचेस करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां से परचेस कर सकते हैं, या फिर इसे आप सभी अपने मार्केट से भी ऑफलाइन माध्यम से परचेस कर सकते हैं। और अगर हम बात करें फॉर्म एक्सेप्ट और रिजेक्ट को लेकर, तो यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट जो है बहुत ही कम हो गए। उसमें रीज़न यह है कि आप सभी को यहाँ पे एडिट का ऑप्शन जो है वो दे दिया गया था, ठीक है, इसलिए आप सभी को यहाँ पे फॉर्म जो है बहुत ही कम रिजेक्ट होंगे और मेरे बहुत सारे भाई यहाँ पर अपना फॉर्म में जो भी गलती होगी उसे करेक्शन कर चुके होंगे, ठीक है। बाकी एडिट का जो ऑप्शन है हर बार नहीं मिलता, लेकिन अब एक ही बार यहाँ पर दिया गया था ताकि आप सभी के ऑनलाइन अप्लाई करते समय जो भी गड़बड़ी हुई है आप सभी उन्हें ठीक कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप फॉर्म जो है बहुत ही कम रिजेक्ट होंगे। लेकिन हाँ, बहुत सारे भाई ऐसे होते हैं जिनको नॉलेज ही नहीं होता कि एडिट का ऑप्शन भी ओपन हुआ है, तो उनका फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट हो सकता है। बाकी सबका फॉर्म यहाँ पे एक्सेप्ट होगा और सभी बच्चों को लगभग लगभग यहाँ पे एग्जाम देने का मौका दिया जाएगा और जो बच्चे एग्जाम देने जाएगा उनका रिजल्ट भी यहाँ पे आएगा, ठीक है। अगर बात करें कितना सेफ स्कोर रख सकता है, सेफ स्कोर की अगर हम बात करें तो आप सभी 130 प्लस करिएगा, Selection लेने से आप सभी को कोई रोक नहीं सकता। उसमें रीज़न क्या है आपको बता दें, क्योंकि हर एक स्टेट की यूपी पुलिस की, मतलब जैसे यूपी पुलिस की भर्ती आ चुकी है, ठीक है। उसी प्रकार से एमपी में भी पुलिस की भर्ती आ चुकी थी, राजस्थान में पुलिस की भर्ती, दिल्ली में भी पुलिस की भर्ती, मतलब अगर बात करें तो हर एक स्टेट में स्टेट पुलिस भर्ती आ चुकी थी। इस कारण से यहाँ पे ज़्यादातर बच्चे चाहते हैं हमें अपने ही स्टेट में जॉब मिले, तो इसलिए यहाँ पर SSC GD में जो है थोड़ा सा Competition जो है कम देखने को मिल सकता है। लेकिन हाँ, एक बिल्कुल हल्का नहीं मान सकते, तो इसलिए आप सभी यहाँ पर अपनी प्रिपरेशन जो है जिस प्रकार से कर रहे थे उसी प्रकार से करिएगा। बाकी आप सभी जो भी जॉब आपको रास्ते में मिला सारे जॉब को आप सभी आजमाते चलिए, ठीक है। तो चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को भी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपको इस चैनल के माध्यम से पूरी तरीके से गाइड किया जाता है और आपके हर एक डाउट्स को क्लियर किया जाता है, ठीक है। तो मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।